हेलो दोस्तों दोस्तों यहाँ पर हमारे पास है class 10th के मैथ का जो चैप्टर है नौ, trikonmiti के कुछ अनुप्रयोग, ठीक है। तो इसी में ये जो आपका प्रश्नावली, एक ही प्रश्नावली है 9.1, तो इसी का, इसी प्रश्नावली का ये पार्ट दूसरा है, ठीक है, जिसमें हम लोग क्वेश्चन नंबर आठ से हल करेंगे, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एक से सात तक के और उससे पहले जो भी इसका उदाहरण है, जो भी बेसिक नियम है, ये सारा चीज़ हमने क्या किया है, अलग अलग वीडियो में बता दिया है, ठीक है। और इन सभी वीडियोज़ का लिंक आपको इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, ठीक है। और साथ ही साथ जब वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तो लास्ट में आपको एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा, प्लेलिस्ट में आपको सारा वीडियो मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर आठवां से लेकर के आगे के क्वेश्चन को हल करने वाले हैं, ठीक। तो चलिए इसको हल करते हैं। तो देखिए सिंपल यहाँ पर क्वेश्चन को हमने नोट कर रखा है। तो इसमें दिया है कि एक पेडस्टल के शिखर पर एक एक दशमलव छः मीटर ऊंची मूर्ति लगी है, ठीक है। अब पेडस्टल मतलब कि मतलब कि कुछ भी आप बना सकते हैं, ठीक है। पेडस्टल ये मान लेते हैं, ये इस तरीके का ये हमारा एक पेडस्टल है। फिगर बनाना ही मेन है इसमें, तो ये हमने मान लिया एक पेडस्टल है, ठीक है। अब इसके सर पे, शिखर पे मतलब कि ऊपर एक दशमलव छः मीटर की मूर्ति लगी है। तो मूर्ति को दर्शा देते हैं तो हम कुछ इस तरीके का मूर्ति दिखा दिखा देते हैं। तो इसका ये लंबाई दे रखा है कि एक दशमलव छः मीटर की है, तो दिखा देंगे कि एक दशमलव छः मीटर की ये मूर्ति लगी हुई, यहाँ से यहाँ तक ये मूर्ति है, ठीक है। और यहाँ से यहाँ तक ये पेडस्टल है। उसके बाद से कह रहा है कि भूमि के एक बिंदु से, ठीक है, अब भूमि बना लेते हैं। तो चलिए एक भूमि हमने दर्शा दिया, ये ये हमने भूमि दर्शा दिया, ठीक। तो कह रहा है कि भूमि के एक बिंदु से बिंदु से मूर्ति के शिखर का उन्नयन कोण साठ डिग्री है, ठीक है। एक बिंदु से मान लेते हैं कि ये बिंदु है और मूर्ति ये एक दशमलव छः मीटर का मूर्ति है, इसका शिखर ये है, ठीक है, और इसका निचला भाग ये है। तो शिखर का जो कोण है वो साठ डिग्री है, ये हमने साठ डिग्री बना लिया है, ठीक। उसके बाद से कह रहा है कि और उसी बिंदु से, ठीक है, और उसी बिंदु से पेडस्टल के शिखर का उन्नयन कोण पैंतालीस डिग्री है, ठीक है। इसी बिंदु से पेडस्टल का शिखर मतलब कि ऊपरा भाग ये वाला, तो इस बिंदु से और इसका जो कोण बन रहा है वो कितना है, पैंतालीस डिग्री है, ठीक है। तो देखिए ये थोड़ा सा कट गया है, चलिए उससे कोई दिक्कत नहीं। तो ये पूरा कितने डिग्री का है, पूरा है आपका साठ डिग्री का, और ये वाला केवल है कितना डिग्री का, ये आपका कह रहा है कि पैंतालीस डिग्री का है, ठीक है। यहाँ पर देखिए पैंतालीस डिग्री का है। तो पेडस्टल की ऊंचाई कितनी होगी, यहाँ से लेकर के यहाँ तक की ऊंचाई, मतलब कि मान लेते हैं कि यच, ठीक है। हमें नहीं पता है कितना मीटर ऊंचा है, तो हम मान लिए कि यच मीटर ऊंचा है, ठीक। अब इसका आधार देखिए, कभी भी हल करने के लिए कम से कम दो आपको मान चाहिए, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये एक त्रिभुज बना है ना, ये भी एक त्रिभुज बना है, तो इसमें त्रिभुज में टोटल तीन भुजा होता है, तो तीन भुजा में से कम से कम दो भुजा का मान हमें चाहिए। तो जैसे इसका हमने मान लिया यच है, आधार का भी मान लेते हैं कुछ, तो आधार मान लेते हैं कि यक्स है, ये इस तरीके से, ठीक। अब इन सभी बिंदुओं का नाम देते हैं, मान लीजिए इस बिंदु का नाम ए है, इसका नाम, इस बिंदु का नाम यहाँ पर लिखते हैं, मान लेते हैं बी है, और इसका नाम मान लेते हैं सी है, और इसका नाम मान लेते हैं कि डी है, ठीक। अब क्या करेंगे कि सबसे पहले इस वाले त्रिभुज को हम लोग हल कर लेते हैं, ठीक। तो त्रिभुज बी डी सी में यहाँ पर लिखेंगे, सिंपल आपको लिख देना है कि त्रिभुज बी डी सी में, ठीक है। इसमें क्या है, तो थीटा का स्थान पर ये 45 डिग्री रखना है, ठीक। तो अब आपको पता होना चाहिए कि इसमें लंब और आधार का केवल मामला है, कर्ण से हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो लंब और आधार किसमें मिलता है, तो आपको रफ कार्य है ये चीज़, हिंट के लिए आपको लिखना है कि ऐसे लाल बटे में के के ए, तो लंब और आधार इसमें देखिए किसमें मिलेगा, तो लंब बटा आधार ये वाला आपको मिलता है। तो ये पहला होता है साइन का, दूसरा होता है कॉस का, तीसरा होता है टेन का। तो लंब और आधार टेन में मिलता है, तो लिख लेंगे कि टेन थीटा बराबर में होता है लंब बटे में आधार, ठीक। थीटा के स्थान पर 45 डिग्री दिया हुआ है, तो लिख देंगे कि टेन 45 डिग्री बराबर में लंब कितना है, तो यच है, यच हमने रख दिया। आधार कितना है, तो यक्स है, यक्स हमने रख दिया। टेन पैंतालीस अंश का मान होता है एक, और यच बट्टे में आपका हो जाएगा यक्स, यक्स से इधर गुणा कर देंगे तो यक्स बराबर हो जाएगा यच, ये आपका एक वैल्यू निकला, ठीक। अब देखिए दूसरा चीज़, एक त्रिभुज हमने हल कर दिया 45 डिग्री वाला, अब 60 डिग्री वाला ये पूरा वाला हल करेंगे। तो इसके लिए लेंगे ए डी सी, पूरा त्रिभुज लेंगे। तो लिखेंगे कि अब त्रिभुज ए डी सी में, ठीक। तो इसमें हम क्या करेंगे, इसमें भी अब ये पूरा हमें लंब लेना है और ये आधार कर्ण से मतलब नहीं, मतलब कि टेन वाला हम ले सकते हैं। तो लिख देंगे कि टेन थीटा का स्थान पर 60 डिग्री है, तो यहाँ पर लिख देंगे 60 डिग्री बराबर में लंब कितना है, अब लंब ये हमें पूरा लेना पड़ेगा, तो यच प्लस में एक दशमलव छः कर देंगे तो पूरा हो जाएगा। तो ये आपका हो जाएगा कि एक दशमलव छः प्लस में यच, ठीक। और आधार कितना है, तो आधार तो मान लीजिए पूरा ये है, ये है यक्स, ठीक। टेन साठ अंश का मान अंडर रूट में तीन हो जाएगा, ठीक। उसके बाद से एक दशमलव छः प्लस में आपका दिया हुआ है यच, तो इसमें हम क्या कर देंगे कि सबसे पहले तो इसको हम नोट कर लेते हैं, ठीक है, ये वाला, तो एक दशमलव छः प्लस में यच बटे में यक्स, देखिए यक्स बराबर यच है, ठीक है। तो हम चाहते तो इस यच के स्थान पर भी हम यक्स पुट कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसी इसी वाले को चेंज कर देते हैं, तो यक्स बराबर यच है, तो यक्स के स्थान पर हम यच यहाँ पर पुट कर देंगे, ठीक। अब इसके बाद क्या करेंगे, इस यच को हम इधर कर देंगे, तो भाग कर इधर जाएगा गुणा कर लेगा, तो ये हो जाएगा यच अंडर रूट में तीन बराबर में एक दशमलव में छः प्लस में यच, ठीक है। अब इस यच को भी इधर ही बुला लेंगे, ठीक। तो ये वाला इधर आएगा तो ये ऐसे हो जाएगा यच अंडर रूट में तीन, और उसके बाद से ये प्लस में इधर आएगा तो माइनस में हो जाएगा एच बराबर में केवल बचेगा एक दशमलव में छः, ठीक। यहाँ भी एच है, यहाँ भी एच है, तो एच हम कॉमन कर लेंगे तो हो जाएगा अंडर रूट में तीन माइनस का एक, ठीक। इसके स्थान पर जब कॉमन में हो जाएगा, यहाँ पर कुछ नहीं बचेगा तो एक लिख देंगे। अब देखिए एच के साथ में ये पूरा गुणा कर रहा है और इधर है आपका एक दशमलव छः, इसको हम इधर भेज देंगे तो एच बराबर में हो जाएगा एक दशमलव में छः बटे में आपका अंडर रूट में तीन माइनस का एक। इतना समझ में आ गया। अब क्या करेंगे, सिंपल इसका परिमेयकरण कर देना है और कहानी खत्म। परिमेयकरण में यहाँ पर माइनस है तो लिखेंगे कि अंडर रूट में तीन प्लस का एक बटे में अंडर रूट में तीन प्लस का एक, ठीक। अब इसका इसका गुणा कर देंगे तो चलिए यहीं पर कर देते हैं, तो एच बराबर में हो जाएगा इसका इसका गुणा, तो एक दशमलव में छः लिखेंगे और ये अंडर रूट में तीन प्लस का एक बटे में, देखिए ये माइनस में है ये प्लस में है, तो आपको ये फॉर्मूला पता होगा कि ए प्लस में बी और ए माइनस में बी अगर होता है तो इसको हम लिखते हैं ए स्क्वायर माइनस का बी स्क्वायर, ठीक। तो इसी को लिख देंगे ए माइनस बी और ए प्लस बी है ये है, तो लिख देंगे ए स्क्वायर मतलब कि अंडर रूट में तीन का स्क्वायर माइनस में एक, एक का स्क्वायर ऐसे हो जाएगा। तो यहाँ पर हम लिख देंगे कि एच बराबर में ये आपका एक दशमलव में छः और अंडर रूट में तीन प्लस का एक और बटे में इसकी वजह से ये ख़त्म और एक का स्क्वायर एक रह जाएगा, तो तीन में से एक जाएगा बचेगा दो, तो यहाँ पर लिख देंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर दशमलव लगा है तो दशमलव हटाएंगे, यहाँ पर जीरो कर लेंगे, ठीक। अब इसको काट सकते हैं चार से, तो चार पच्चे बीस, चार चौका सोलह, तो ये हो जाएगा एच बराबर में चार और अंडर रूट में तीन प्लस का एक बटे में आपका पाँच। अब पाँच से हम इसको काट सकते हैं, कैसे, देखिए यहाँ पर थोड़ा सा मैं भाग करके दिखाता हूँ। चार है, पाँच से भाग करना है तो इसमें क्या करेंगे कि दशमलव लगा करके यहाँ पर जीरो बढ़ा लेंगे, ठीक है। तो पाँच अठे चालीस, तो दशमलव आठ आया, ठीक है। तो देखिए दशमलव से पहले जब कोई अंक नहीं होता तो जीरो हम लगा लेते हैं, तो इससे आपका जब कटेगा ये तो कितना हो जाएगा, तो एच बराबर में जीरो दशमलव में आठ और रूट में आपका हो जाएगा तीन प्लस में एक, सिंपल ही आपका आंसर ये हो जाता है, ठीक है। अब अगला देखिए फटाफट करते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर नौ, इसमें क्या कह रहा है कि एक मीनार के पाद से, ठीक है, कोई मीनार है, मीनार के पाद से एक भवन के शिखर का उन्नयन कोण यहाँ पर तीस डिग्री। अब देखिए यहाँ पर यहीं पर कंफ्यूजन होता है, हमें पता चलेगा कि कोई मीनार है, ठीक है। अब ये चीज़ इसमें स्पष्ट नहीं किया है कि भवन है, भवन कहाँ पर है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा सोचना पड़ता है कि जैसे कह रहा है कि एक मीनार के पाद से, तो सबसे पहले हम एक मीनार बनाएंगे, ठीक है। मीनार क्या होता है, ऊंचा ऊंचा होता है, काफ़ी ऊंचा ऊंचा, ठीक है। तो मीनार के पाद से भवन के शिखर का उन्नयन कोण, अब इसमें नहीं कह रहा है कि कहीं कहेगा ही नहीं कि भवन है सामने, तो इसमें आपको बस आपको हिंट इसमें दे रहा है कि एक मीनार के पाद से भवन के शिखर का, तो आपको समझ जाना है कि एक हमें भवन भी ज्ञात करना है जो कि इस मीनार के ही सामने है। तो मीनार काफ़ी लंबा होता है, ठीक है, और भवन छोटा-छोटा होता है। तो भवन मतलब घर, तो ये मान लेते हैं हम घर दर्शा देते हैं।
ठीक, और ये मान लेते हैं ये हमारा भूमि हो गया, ठीक है। तो भूमि के इस बिंदु पर ये मीनार है और इस बिंदु पर ये हमारा भवन है, घर है। तो कह रहे हैं कि एक मीनार के पाद से, मतलब नीचे से, ठीक है, नीचे से और भवन के शिखर, यहाँ से पाद से और शिखर का जो उन्नयन कोण है वो तीस डिग्री है। तो उन्नयन कोण कह रहे हैं मतलब कि कोण आपका यहाँ पर बनेगा, अवनमन कहता तो यहाँ पर बनता है, ठीक है, तीस है। और भवन के पाद से, भवन के पाद बिंदु से मीनार के शिखर का उन्नयन कोण साठ है, ठीक है। भवन के नीचे वाला भाग से और इस मीनार के ऊपर वाले भाग का जो उन्नयन कोण है वो कितना है, साठ है, ठीक है। ये कितना था, तीस था, तो यहाँ पर हमने तीस लिख दिया है, ठीक है। तो इसमें कह रहा है कि शिखर का उन्नयन कोण साठ है, यदि मीनार पचास मीटर ऊंचा है, यदि ये जो मीनार है ये अगर पचास मीटर ऊंचा है तो भवन की ऊंचाई कितनी होगी। तो ये जो भवन है मान लेते हैं कि एच मीटर ऊंचा है, कितना है ऊंचा है हमें नहीं पता है, तो मान लेते हैं कि एच मीटर है, तो हम इसको यक्स कर देते हैं, ठीक है। अब ये वाला तो हमें हमने अभी अभी आपको बताया है कि किसी भी त्रिभुज में कम से कम दो भुज आपको पता होना चाहिए, तो इसको हमने एच मान लिया, इसको हमने यक्स मान लिया है। बिंदुओं का नाम देते हैं तो ए बी सी और डी, ठीक। तो अब इसमें लिखेंगे हल, तो इसमें क्या आ जाएगा ए बी सी, लिखेंगे कि त्रिभुज ए बी सी में ये, ठीक। तो इस वाले त्रिभुज में, तो इसमें थीटा का स्थान पर ये वाला दिया है। अब एक चीज़ और देखिए कि लंब इसमें ये है, आधार इसमें है, तो लंब और आधार किसमें मिलता है, तो आपको इसमें मिलता है ना, लाल बटे में के के ए, लंब और आधार टेन में मिलता है ना, तो लिखेंगे कि टेन थीटा का स्थान पर इस वाले त्रिभुज में हम देख रहे हैं ना, थीटा के स्थान पर साठ है, तो यहाँ पर साठ बराबर में लंब कितना है तो पचास है, सॉरी लंब है पचास मीटर, आधार है यक्स, यक्स हो गया। अब टेन साठ अंश का मान अंडर रूट में तीन बराबर में पचास बटे में यक्स, इसको हम इधर कर देंगे तो यक्स अंडर रूट में तीन बराबर में पचास, ठीक है। अब इस रूट तीन को इधर कर देंगे तो यक्स बराबर में पचास बटे में अंडर रूट में तीन, ये आपका हो गया, ठीक। पहला ये वाला त्रिभुज आपका कंप्लीट हो गया। अब इस वाले त्रिभुज में हम काम करेंगे, तो लिखेंगे अब त्रिभुज डी बी सी में, ठीक, त्रिभुज डी बी सी में अब इस त्रिभुज में तो ये लंब है, ये आधार है, तो अब लिखेंगे कि टेन तीस अंश, तीस डिग्री बराबर में एच बटे में यक्स, ठीक है। तो टेन तीस अंश का मान एक बटे में अंडर रूट में तीन, अब यच नहीं पता है, यक्स हमें पता है, यहाँ पर हमने निकाल रखा है तो इसको रख देंगे, तो पचास बटे में अंडर रूट में तीन, ठीक। अब इसके बाद से क्या करेंगे, इससे हम इधर गुणा कर देंगे, इसको हम इधर गुणा कर देंगे, ठीक है। पचास अंडर रूट तीन से एक में गुणा कर देंगे, इसका हम इसमें गुणा कर देंगे तो इधर हो जाएगा पचास अंडर रूट में तीन बराबर में यच अंडर रूट में तीन, ठीक। अब इसमें देखिए यहाँ पर ये गुणा कर रहा है, इधर जाएगा तो भाग करने लगेगा, ठीक। तो इसको हम इधर बुला लेंगे तो ये हो जाएगा पचास बटे में, पहले से ही अंडर रूट तीन है, ठीक है। अब एक और अंडर रूट तीन आके यहीं पर भाग करने लगेगा, ठीक है। भाग कर, जैसे यहाँ पर गुणा कर रहा है, ये इधर आएगा तो नीचे ही से तो भाग करेगा इसमें, तो यहाँ पर एक और हो जाएगा बराबर में यच, ठीक। तो इसमें हम क्या कर देंगे, अंडर रूट तीन गुणे अंडर रूट तीन जब होता है तो हो जाता है सिंपल एक तीन हो जाता है, तो पचास बराबर में यच और बटे में आपका तीन हो जाएगा, ठीक है। अब तीन से जब इस पचास में भाग करेंगे तो आपका कितना बचेगा, तो देखिए ये आपको कुछ इस तरीके से लिखना है, इसलिए करके दिखाते रहें। पचास से जब तीन में करेंगे तो ये कितना जाएगा, तीन एक नम तीन, और यहाँ पर बचा दो, ऊपर से उतार लिए जीरो, तीन छः के अट्ठारह, तो यहाँ पर हो जाएगा अट्ठारह, यहाँ पर हो जाएगा दो, ठीक है। तो अब इसी चीज़ को हम कैसे लिख सकते हैं, दो नीचे है तो ऊपर लिखेंगे और ये वाला बटे में लिख देंगे, और ये सोलह है इसको हम सही वाले में लिख देते हैं, इस तरीके से ये हो जाता है, ठीक। तो इसलिए हम ये वाला क्या हो जाएगा, ये आपका सोलह सही दो बटे में तीन बराबर में यच, ये आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। तो इसकी ऊंचाई बताना था तो ये हमने बता दिया, यही इतना है, ठीक है, सोलह सही दो बटा तीन है। अगला देखिए, अब देखिए क्वेश्चन नंबर दस। अब देखिए ये वाला प्रश्न बहुत ज़बरदस्त प्रश्न है, ठीक है, बहुत आसान है। इसमें देखिए सिंपल क्या कह रहा है, साफ साफ कह रहा है कि एक अस्सी मीटर चौड़ी सड़क के दोनों ओर आमने सामने समान लंबाई वाले दो खंभे लगे हैं, ठीक। चलिए सड़क दर्शाते हैं, तो ये हमने एक सड़क दर्शा दिया, ठीक, जो कि कितना लंबा है, तो अस्सी मीटर लंबा है, अस्सी मीटर ये लंबा है, ठीक है। अब इसके दोनों तरफ दो खंभे लगे हैं जो कि एकदम समान लंबाई के हैं, ठीक है। जैसे कि मान लेते हैं, अब कितना लंबा है ये चीज़ हमें इसमें नहीं दिया हुआ है, लेकिन ये चीज़ कहा है कि दोनों क्या है, एक दूसरे के एकदम से बराबर है। मतलब कि ये वाला अगर यक्स मीटर लंबा है तो इसी के बराबर ये भी खंभा है, तो ये भी आपका एक्स मीटर लंबा है, ये इतना आपको समझ में आ गया, आसान है, कोई भी समझ सकता है। इसमें कह रहा है कि इन दोनों खंभों के बीच सड़क के एक बिंदु से खंभे के शिखर का उन्नयन कोण 60 और 30 है, ठीक है। अब देखिए इन दोनों के बीच में कहीं एक बिंदु लेना है, ठीक है, कहीं पर भी ले सकते हैं, जरूरी नहीं है कि एकदम से बीचों बीच ही लें, मन करे यहाँ भी ले सकते हैं, यहाँ भी ले सकते हैं, ठीक है, यहाँ बीचों बीच भी ले सकते हैं, कोनो दिक्कत नहीं है। तो कह रहा है कि बस इन दोनों खंभों के बीच में एक बिंदु मान लेते हैं यहाँ से, ठीक है, यहाँ से क्या कह रहा है, बीच सड़क के एक बिंदु से खंभों के शिखर का उन्नयन कोण 60 और 30 है, ठीक है। अब इसमें ये नहीं बताया कि कौन सा खंभा 60 डिग्री पर है, कौन सा खंभा 30 डिग्री पर है, तो कोनो भी कर सकते हैं। तो मान लेते हैं कि इस बिंदु से इधर वाला ये जो खंभा है, मान लेते हैं कि ये कितना है, 60 डिग्री मान लेते हैं, ठीक है। और इधर वाला जो खंभा है ये मान लेते हैं कि ये 30 डिग्री पर है, ठीक है। मान लीजिए छाया पड़ रहा है तो यहाँ पर ये है तो ये 30 डिग्री का कोण बनाता है, यहाँ पर जब छाया पड़ रहा है तो ये 60 डिग्री का कोण बनाता है, ठीक। ऐसे कर सकते हैं, कोनो दिक्कत नहीं है। तो ये चीज़ हो गया। तो अब इसमें कह रहा है कि खंभों की ऊंचाई, ठीक है, और खंभों के बीच की दूरी बताइए। ये वाला x का मान हमें बताना है कि ये जो खंभे हैं, ठीक है, कोनो एक भी निकाल लेते हैं तो आपको पता चल जाएगा, क्योंकि दोनों खंभे बराबर है, तो किसी एक खंभे का मान निकालिए, दोनों का मान निकल जाएगा। तो ये चीज़ बताना है। दूसरा चीज़ हमें बताना है कि इस खंभे खंभों के बीच की दूरी, ठीक है, ये खंभा और यहाँ तक की दूरी और ये खंभा और यहाँ तक की दूरी हमें बताना है, क्योंकि टोटल दूरी तो इसमें दे रखा है कि 80 मीटर है, ठीक है। इस खंभा और इस खंभे के बीच की दूरी 80 मीटर है। हमें बताना है कि यहाँ से और यहाँ तक की दूरी और यहाँ से और यहाँ तक की दूरी कितना है, ठीक। अब ये चीज़ तो हमें पता नहीं है, तो हम ऐसे मान लेते हैं कि हम मान लेते हैं कि यहाँ से यहाँ तक की दूरी y है, ठीक है, मान लेते हैं कि y मीटर है, ठीक, यहाँ से यहाँ तक की दूरी हमने मान लिया y मीटर है, ठीक है। अब इसके बाद से क्या बचा है, 80, टोटल 80 है। तो अब आप बताइए कि जैसे कि यहाँ पर सपोज करिए कि यहाँ पर आपके सामने 10 रुपया दिया गया है, ठीक है, और 3 रुपये का आप मान लीजिए कोई सामान खरीद लिए, ठीक है, तो फिर आपका कितना रुपया बचा। तो आप क्या करेंगे, इस 3 रुपया को इस 10 में से घटाएंगे तो फिर आप कहेंगे कि हमारे पास 7 रुपया बचा है, ठीक। सेम यही वाला नियम यहाँ पर समझिए, टोटल आपके पास है 80 मीटर की दूरी है टोटल, इसमें से ये वाला इतना हमने मान लिया कि वाई मीटर है, तो फिर ये और यहाँ से यहाँ तक की दूरी कितना बचा, तो आप क्या करेंगे, 80 में से ये वाला वाई घटा देंगे, वही इतना दूरी निकल जाएगा। तो यहाँ पर आप क्या लिखेंगे कि 80 माइनस का वाई, ठीक है, तो यहाँ से यहाँ तक की दूरी 80 माइनस का वाई मीटर है। समझ में आ गया इतना। नाम देते हैं ए बी, इसका नाम देते हैं मान लेते हैं सी, फिर ये डी और ये ई। अब फटाफट हल करते हैं, ठीक। तो यहाँ पर हम लिख देंगे क्या कि त्रिभुज ए बी सी में, इस वाले त्रिभुज में करते हैं, तो त्रिभुज ए बी सी में ठीक, तो ये लंब है, ये आधार है, तो लिख देंगे कि टेन लंब और आधार टेन ही मिलेगा ना, और थीटा के स्थान पर तीस डिग्री, लंब कितना है यक्स है, आधार कितना है तो आधार हमने वाई मान रखा है तो ये आपका वाई है, तो टेन तीस अंश का मान एक बटे में अंडर रूट में तीन बराबर में एक्स बटे में वाई, इसको हम तिरछा तिरछा गुणा कर देंगे तो वाई बराबर में यक्स अंडर रूट में तीन, ये इतना निकल जाएगा। ठीक, अब इस वाले त्रिभुज में, ठीक, तो डी सी ई में, त्रिभुज डी सी ई में, ठीक है, तो इसमें भी आपका लंब और आधार का मामला है, तो लिख लेंगे कि टेन थीटा का स्थान पर साठ डिग्री, साठ डिग्री, लंब कितना है यक्स है और आधार कितना है तो अस्सी माइनस वाई है, अस्सी माइनस का वाई है। ठीक, तो टेन साठ डिग्री का मान कितना होता है अंडर रूट में तीन होता है, बराबर में एक्स बट्टे में अस्सी माइनस का वाई। ठीक, इसका गुणा इधर कर देंगे। ठीक है, अब इसके नीचे तो कुछ नहीं है, एक है, तो एक का गुणा इधर करते हैं तो कोनो अंतर नहीं पड़ेगा, तो इसका गुणा इसमें, तो ये आपका हो जाएगा अंडर रूट में तीन और अस्सी माइनस का वाई और बराबर में आपका यक्स हो जाएगा। ठीक, अब देखिए वाई का मान यहाँ पर हमने निकाल रखा है, तो यहाँ वाई के स्थान पर पुट कर देंगे, तो ये आपका कितना हो जाएगा अंडर रूट में तीन और अस्सी माइनस का वाई का मान एक्स अंडर रूट में तीन बराबर में यक्स। ठीक, हो गया इतना। अब देखिए अंडर रूट तीन से जब इसमें गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, तो ये आपका हो जाएगा अस्सी अंडर रूट में तीन हो जाएगा। फिर इससे जब इसमें करेंगे तो ये अंडर रूट तीन और ये अंडर रूट तीन कितना हो जाएगा, कभी भी अंडर रूट तीन गुणे जब अंडर रूट तीन होता है तो बराबर में तीन हो जाता है। ठीक, ये चीज़ बेसिक चीज़ें हैं। तो यहाँ पर आपका हो जाएगा यक्स और इसका इसका गुणा होगा तो हो जाएगा गुणे में तीन बराबर में यक्स। ठीक, तो तीन यक्स को हम इधर कर देंगे तो आठ अंडर रूट में तीन, ये माइनस में तीन एक्स, ठीक है, तीन एक्स इधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, ये पहले से ये एक एक्स है, इधर आ जाएगा तो प्लस में तीन एक्स। ठीक, तो ये तीन एक्स और एक एक्स हो जाएगा चार एक्स। ठीक है, तो ये आपका हो जाएगा, अच्छा यहाँ पर अस्सी है तो यहाँ पर हो जाएगा अस्सी अंडर रूट में तीन बराबर में चार एक्स, चार को हम इधर कर देंगे तो अस्सी अंडर रूट में तीन बटे में आपका चार बराबर में एक्स, इसको हम काट देंगे तो चार दूना आठ, ठीक है, बीस बचेगा, तो एक्स बराबर में आपका हो जाएगा बीस अंडर रूट में तीन, ये चीज़ आपका निकल गया है। ठीक, अब इसके बाद से अब ये तो आपका मान लीजिए ये वाला पोल कितना मीटर ऊंचा है, ठीक है, पोल की जो ऊंचाई है वो चीज़ निकला। अब यहाँ से यहाँ तक की दूरी और यहाँ से यहाँ तक की दूरी निकाल लेते हैं।
ठीक, तो देखिए इसको कैसे निकालेंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर हम मान रख देते हैं, तो y का मान निकाल लेते हैं। तो यहाँ पर कितना है यक्स, तो यक्स का मान कहाँ निकाले थे, यक्स बराबर में ये वाला बीस अंडर रूट तीन, तो यहाँ पर हम रख देंगे। तो यहाँ पर हो जाएगा बीस अंडर रूट में तीन गुणे अंडर रूट में तीन, यहाँ पर भी दो अंडर रूट तीन मिल गया, तो y बराबर में कितना हो जाएगा, तो बीस गुणे तीन हो जाएगा, मतलब कि साठ मीटर। ठीक, तो यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है वो साठ मीटर की है। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक की दूरी साठ मीटर की। अब यहाँ से यहाँ तक की दूरी निकाल लेंगे तो लिख लेंगे कितना। अब जैसे हाँ एक चीज़ और कि इसको अब लिखेंगे कैसे, कैसे मालूम चलेगा। अच्छा यहाँ पर आपने y माना है तो ठीक है, मान लीजिए y का मान यहाँ से निकल गया, इसको दर्शाने के लिए कैसे आप दर्शाएंगे, तो लिख लेंगे कि b और e, ऐसे लिख सकते हैं कि बी ई बराबर में कितना है, अस्सी माइनस वाई है, अस्सी माइनस का y है, तो b और e बराबर में y का मान कितना मिला है साठ, तो अस्सी माइनस का साठ बराबर में बीस मीटर। ठीक, तो b सॉरी ये तो सी ई है, सॉरी सी ई, सी ई बराबर में आपका बीस मीटर मिला है। ठीक, यही आपका आंसर हो जाएगा। तो हमने आपको लंबाई भी बता दिया, यहाँ से यहाँ तक की दूरी भी बता दिया, यहाँ से यहाँ तक की दूरी बता दिया, यही आपको ज्ञात करना था। ठीक, सिंपल आपका आंसर आ गया। ठीक है, अगला देखिए, अब देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह। ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारह में यहाँ पर फिगर आपका बना दिया। ठीक है, अब फिगर बना दिया तो मामला और आसान हो गया। तो ये कह रहा है कि एक नहर के एक तट पर एक टीवी टावर ऊर्ध्वाधर खड़ी, ऊर्ध्वाधर मतलब एकदम सीधा सीधा खड़ा है। ठीक है, टावर के ठीक सामने दूसरे तट पर, ठीक है, दूसरे तट के एक अन्य बिंदु से टावर के शिखर का उन्नयन कोण साठ डिग्री है। ठीक है, तो ये मान लीजिए पहला तट है या फिर दूसरा, मान लीजिए नदी है। ठीक है, कोई नदी है, नदी के यहाँ पर इधर आपका क्या है, एक टीवी टावर है और दूसरे ओर यहाँ पर साठ, जैसे कि ये पहला आपका तट हो गया। ठीक है, नदी के इधर का ये किनारा, ये दूसरे किनारे पर यहाँ से क्या हो रहा है, जो कोण बन रहा है वो साठ डिग्री का कोण बन रहा है। उसके बाद से कह रहा है कि टावर के शिखर का उन्नयन कोण साठ डिग्री है, इसी तट पर इस बिंदु से बीस मीटर दूर, ठीक है, इसी तट पर इधर ही इस बिंदु से बीस मीटर और आगे दूर और इस बिंदु से मीनार के पाद से मिलाने वाली रेखा पर एक पर स्थित एक अन्य बिंदु से टावर के शिखर का उन्नयन कोण तीस डिग्री है। ठीक है, मतलब कि सिंपल यही है कि इस बिंदु से जब बीस मीटर आगे बढ़ा जा रहा है, फिर उसके बाद से जब इस टावर के शिखर को देखा जाता है तब यहाँ पर जो कोण बनता है वो तीस डिग्री बनता है। ठीक है, तो इसमें कह रहा है कि टावर की ऊंचाई और नहर की चौड़ाई याद कीजिए। ये टावर कितना ऊंचा है, मान लेते हैं कि यच मीटर ऊंचा है, और उसके बाद से इसकी टोटल चौड़ाई कितनी है। ठीक है, यहाँ से यहाँ तक की चौड़ाई कितनी है ये चीज़ बताना तो नहीं मालूम है, तो मान लेते हैं कि यक्स मीटर चौड़ा है।
यक्स मीटर चौड़ा है, ये चीज़ हमें बताना है, ठीक। तो आइए करते हैं इसको, सबसे पहले इसी वाले को हल कर लेते हैं। तो लिखेंगे कि त्रिभुज ए सी बी में, ए बी सी या फिर ए सी बी जो भी मन करे वो लिख सकते हैं, कोनो दिक्कत नहीं है। तो लिखेंगे टेन ही लेंगे क्योंकि लंब और आधार का मामला है, तो टेन साठ डिग्री, साठ डिग्री बराबर में लंब है एच, आधार है यक्स, और टेन साठ अंश का मान अंडर रूट में तीन बराबर में एच बटे में हो जाएगा यक्स, इसको इधर कर देंगे तो यक्स अंडर रूट में तीन बराबर में हो जाएगा एच, तो ये चीज़ हो गया, ठीक है। अब आइए पूरा वाला लेते हैं, ये वाला, क्योंकि इसके आगे अब हम कुछ कर नहीं सकते तो दूसरा लेंगे। तो लिखेंगे कि अब तो इसमें अब ए डी बी में, तो त्रिभुज ए डी बी में, ठीक है, तो इसमें लेंगे कि टेन तीस डिग्री, और इसमें भी लंब और आधार का मामला है तो टेन ही लिए हैं। तो लंब कितना है, लंब हमारा एच ही है, आधार कितना है, तो अब आधार में ये पूरा लेना है, तो यहाँ से यहाँ तक बीस मीटर है और यहाँ से यहाँ तक यक्स मीटर है, तो बीस प्लस यक्स तब जाके पूरा होगा ना, तो बीस प्लस में यक्स, ठीक है। अब टेन तीस अंश का मान एक बटे में अंडर रूट में तीन बराबर में यच बटे में बीस प्लस में यक्स, इसको इससे और इसको इससे गुणा कर देंगे तो ये हो जाएगा, तो बीस प्लस में यक्स और इससे करेंगे तो यच अंडर रूट में तीन हो जाएगा। अब देखिए यच का मान कितना है यहाँ पर, तो ये वाला इतना दिया हुआ है तो यहाँ पर हम रख देंगे, तो हो जाएगा बीस प्लस में यक्स, यच का मान यक्स अंडर रूट में तीन गुणे में अंडर रूट में तीन, जब ये गुणा होगा तो कितना हो जाएगा, तीन हो जाता है, तो हो जाएगा बीस प्लस में यक्स बराबर में ये तीन यक्स हो जाएगा, ठीक है। इसको हम इधर कर देंगे तो बीस बराबर में ये जब इधर जाएगा तो घट जाएगा तो हो जाएगा दो यक्स, दो को इधर कर देंगे तो बीस बटे में दो हो जाएगा बराबर में यक्स, इसको हम काट देंगे तो हो जाएगा दस बराबर में यक्स, ठीक। तो यहाँ से यहाँ तक की जो दूरी है वो कितना है, दस मीटर है, ठीक है। तो यक्स का मान हमने निकाल दिया। अब क्या करेंगे कि इसका ऊंचाई भी निकालेंगे यहाँ से, ठीक है, एच का मान तो यहाँ पर हम रख देंगे तो दस अंडर रूट में तीन बराबर में एच, ये इसका आंसर हो जाएगा, ठीक। अगर पूछेगा कि यहाँ से यहाँ तक की कुल दूरी, तब आपका तीस मीटर हो जाएगा, बस इतना ही आपको ज्ञात करना है, ठीक है, इजीली हो गया। अब दोस्तों इसके बाद से जो भी क्वेश्चन है इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में हल करने वाले हैं, ठीक है। और वो जो क्वेश्चन है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो उसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, ठीक है। और ये वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो चैनल इसको लाइक ज़रूर करिएगा, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।